हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ स्तुता मया वरदा वेदमाता प्रचोदयन्ता पावमानि द्विजानाम् आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवर्चसं मह्यं दत्त्वा व्रजत ब्रह्मलोकं स्वाहा। ॐ आब्रह्मन् ब्राह्मणो ब्रह्मवर्चसी जायतामा राष्ट्रे राजन्यशूर इषव्योतिव्याधि महारथो जायता। दोग्धिर्धेनुर्वोढा नड्वा नासु सप्तिः पुरन्धिर्योषा जिष्णुरथेष्ठाः। सभेयो युवास्य यजमानस्य वीरो जायता। निकामे निकामेन पर्जन्यो वर्षतु फलवत्यो न औषधयः पच्यन्तां योगक्षेमो नः कल्पतां स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदं न मम। यह संपूर्ण परिवार के योग क्षेम के लिए स्तुता मया, संपूर्ण राष्ट्र के योग और क्षेम के लिए हमने आ ब्राह्मण ब्राह्मण और राष्ट्रीय प्रार्थना के साथ हमने विशेष आहुतियाँ दी और अंतिम में एक मंत्र का विशेष उच्चारण करते हुए स्विष्टकृत आहुति, जिसके अंदर आपके पास कोई मिष्ठान न है तो उसकी भी आप आहुति दे सकते हैं गाय के घी के साथ, लेकिन इसमें सामग्री की आहुति सामान्य नहीं देते हैं और या तो फिर केवल गाय के घी की आहुति हम प्रदान करेंगे। ॐ यदस्य कर्मणोत्यरीर्चं यद्वा न्यूनमिहाकरम् अग्निस्तत्स्विष्टकृद्विद्यात् सर्वं स्विष्टं सुहुतं करोतु मे। अग्नये स्विष्टकृते सुहुतहुते सर्वप्रायश्चित्ताहुतीनां कामानां समर्धयित्रे सर्वान्नः कामान्त समर्धय स्वाहा।
इदमग्नये स्विष्टकृते इदन्न मम। अब एक प्राजापत्य आहुति मौन होकर के मन ही मन प्रजापतये उच्चारण करते हुए हम गाय के घी की आहुति देंगे। ओम स्वाहा इदं प्रजापतये इदन्न मम। अब हम पूर्ण आहुति प्रदान करेंगे। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। सामग्री की भी आहुति प्रदान करेंगे। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। इस प्रकार यह हमने विशेष देव यज्ञ के साथ साथ संपूर्ण परिवार के योगक्षेम के लिए, राष्ट्र के योगक्षेम के लिए और क्षमा याचना की भावना के साथ स्विष्टकृत आहुति आदि प्रदान करते हुए आज के इस यज्ञ को संपन्न किया। अब आइए सभी लोग सीधा बैठते हुए परमपिता परमात्मा को याद करते हुए और प्रभु से प्रार्थना करते हुए, हे प्रभु संपूर्ण विश्व में मंगल हो। आज जिस अलग अलग प्रकार की बीमारियां और कोरोना जैसी महामारियों से आज पूरा मानव समाज प्रताड़ित हो रहा है, उसमें हे प्रभु आप ऐसी कृपा करें कि सबके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, आरोग्य हो। ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। हे ईश सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी, सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी, सब भद्र भाव देखे, सन्मार्ग के पथिक हो, दुखिया न कोई होवे, सृष्टि में प्राणधारी। हे नाथ सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी।
सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। ॐ शांति शांति शांति। आप सभी साधक योगी भाई बहनों को इस पावन अवसर, जिस समय में आज हम इस धरती पर हैं, उस समय में जो एक विशेष क्रांति, चाहे वह योग हो, आयुर्वेद हो, यज्ञ हो, और यह हम देख पा रहे हैं अपनी आंखों के सामने, हम उस अपनी प्राचीन विधाओं और विद्याओं को अपने जीवन में हम अपना पा रहे हैं। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है। यह यज्ञ कर्म सामान्य कर्म नहीं, अपितु एक बहुत ही महत्वपूर्ण और विशिष्ट कर्म के रूप में हमारे शास्त्रों में इसको विशेष रूप से बताया गया है। और पंच महायज्ञ, सोलह संस्कार, चतुर्वर्णाश्रम धर्म आदि की यह जो वैदिक की पावनी परंपरा है, उस पावनी परंपरा के हम संवाहक, उसके पोषक, उसको जीने वाले, ये हमारे लिए एक सबसे बड़े सौभाग्य की बात होती है। और जिस यज्ञ को, जिस हवन को, जिस अग्निहोत्र को हम सब मिलकर के प्रति रविवार करते हैं, इस यज्ञ के विषय में कहा, एतेषु यश्चरते भ्राजमानेषु यथा कालम च आहुतयो हृददायन् तन्नयन्त्येताः रश्मयः सूर्यस्य यत्र देवानां पतिरेकोऽधिवासः।
हमारे शास्त्रों में कहा, सात लपटों वाली अग्नि की शिखाओं में जो यजमान निश्चित समय पर आहुति देता है, यथाकाल आहुति देता है, वो आहुतियाँ देता हुआ, कर्म को पूरा करता हुआ, यह आहुतियाँ उसको सूर्य की किरणों में पहुंचकर संचित कर्म रूप होकर वहाँ पहुँचा देती है। देवानाम पतिरेको दिवास, जो ईश्वर परमपिता परमात्मा जिसको साक्षात्कार उसका करा देता है। अर्थात यह जो यज्ञ है, हवन है, अग्निहोत्र है, वो प्रभु दर्शन का सबसे बड़ा माध्यम है। ईश्वरीय आराधना का यह सबसे बड़ा उपाय है। इसलिए हम अपने घर के अंदर यज्ञ कर ईश्वर की आराधना, ईश्वर की उपासना यज्ञ के माध्यम से करें। और कहा इस प्रकार करने से क्या होता है, तो कहते हैं यथे क्षुधिता बाला मातरम पर्युपास्ते एवं सर्वाणि भूतानि अग्निहोत्रम उपास्ते। जैसे छोटे बच्चों को हम देखें, वो जब भूख से पीड़ित होते हैं तो कहाँ जाते हैं? अपनी माँ के पास जाते हैं। और उस बच्चे को निश्चिंतता होती है कि मैं माँ के पास जाऊँगा तो निश्चित रूप से मेरी यह जो भूख की जो पीड़ा है उसका अंत होगा। और हम सब का यह अनुभव होता है और हम सब के साथ यह अनुभव जुड़ा हुआ है कि कभी भी माता के पास जाने पर शायद ही कोई भूखा बच्चा लौटता हो, अन्यथा हर किसी को उसकी भूख की निवृत्ति होती, अर्थात एक निश्चितता होती है कि माँ के पास जाएँगे तो भूख की निवृत्ति होना निश्चित है, पूर्ण विश्वास के साथ। ऐसे ही यथे क्षुधिता बाला मातरम परिउपास, जैसे भूख से पीड़ित बालक अपनी माता की उपासना करते हैं, एवं सर्वाणि भूतानि अग्निहोत्रम औषध, ऐसे ही सारे जन लोग, सारे समाज के व्यक्ति क्या करते हैं? यज्ञ की उपासना करते हैं, अग्निहोत्र की उपासना करते हैं अपनी दुखों की निवृत्ति के लिए। इसलिए इस प्रकार हमने यह यज्ञ किया, वो हमारी दुखों को दूर करने वाला होता है। और बाद में यह जो अंगारे हैं, इन अंगारों के ऊपर ये गुग्गुल मेरे पास है। इस गुग्गुल को विशेष रूप से हमारे शास्त्रों में कई प्रकार के लाभ देने वाला यह त्रिदोष शामक भी होता है, ये पुष्टिकारक भी होता है, ये रोग निवारक भी होता है, सुगंधित भी होता है।
और इसकी आहुतियां देने पर कहा घृत गुलगुलो होमे च सर्वोत्पातादिर्मर्दनम, घी और गुगुल की आहुति देने पर सभी प्रकार के उत्पात शांत होते हैं। और अथर्ववेद में कहा न तम यक्ष्मा अरुंधते नैनम सप्तो अश्नुते यम भेषज से गुलगुल और सुरभिर गंधो अश्नुते, जिसको यह भेषज गुगुल की औषधि गुगुल की सुगंधि प्राप्त होती है उसको किसी प्रकार के ताप साप संताप या किसी प्रकार का रोग दोष नहीं होता। तो इस गुगुल को हवन करने के बाद थोड़ी सी मात्रा में लेकर के अंगारों के ऊपर डालिए और उसके ऊपर थोड़ा सा गाय का घी डाल दीजिए इस प्रकार से, और उसकी धुनी को अपने घर में गाय का घी और गुगुल की धुनी इस प्रकार से करके और उसको अपने घर में फैलाइए और इसको अपने पूरे घर में फैला करके प्राणायाम कीजिए। अनुलोम विलोम, भस्त्रिका, कपाल भारती, थोड़ी देर के लिए ध्यान कीजिए, भ्रामरी, उद्गीत आदि प्राणायाम कीजिए। यह ईश्वर उपासना की आराधना साधना के साथ साथ स्वास्थ्य संवर्धन का भी एक बहुत बड़ा विशेष उपाय है। आपको कोई बीमारी विशेष हुई है तो बीमारी विशेष के लिए जो रोगानुसार हवन सामग्रियां होती है, उन रोगानुसार हवन सामग्रियों को थोड़ी सी मात्रा में लेकर के उसको भी आप अंगारों के ऊपर इस प्रकार रख सकते हैं। ये आप देख रहे हैं रोगानुसार हवन सामग्री, जैसे अलग-अलग रोगों के लिए अलग-अलग जो हवन सामग्रियां होती हैं उसका हम प्रयोग करते हैं। और कहाँ आयुर्वेदेषु यत् प्रोक्तम यस्य रोगस्य भेषजम तस्य रोगस्य शांत्यर्थम तेन तेनैव होमयत। आयुर्वेद में जिन रोग की शांति के लिए जिन जिन औषधीय द्रव्यों का हम प्रयोग करते हैं खाने के रूप में, उसकी आहुति देने पर वह वह रोग हमारे शांत होते हैं, दूर होते हैं, नष्ट होते हैं। तो यह हमें बीमारी विशेष है तो रोग विशेष हवन सामग्री, और कोई बीमारी नहीं है तो आप विशेष करके गुग्गुल और गाय के घी की धुनी यज्ञ के पश्चात जरूर किया करें अपने घर के अंदर। इससे सारा एटमॉस्फेयर, वायुमंडल सुगंधित हो जाता है, उसमें एनर्जेटिक एनर्जी का संचार होता है और चारों ओर जो आज महामारी corona virus, bacteria, virus, fungus, जिसको पैथोजेंस कहते हैं, जो उसके कारण आज बहुत बड़ी मात्रा में जान माल की हानि हो रही है। हम इस यज्ञ कर उसके बाद ऐसे थोड़ा सा गाय के घी का धुआं, सरसों का धुआं, काले तिल का धुआं, या फिर इसी प्रकार से नारियल का धुआं, मिश्री का धुआं, ये कुछ ऐसे विशेष द्रव्य हैं, उसमें से जो उपलब्ध हो जाए, वच है, कुटज है आदि आदि, उसमें जो उपलब्ध हो जाए उसका धुआं करके सारे वायुमंडल में फैलाए तो हमारा कोरोना वायरस से भी बचाव होगा। सामान्य बैक्टीरिया, फंगस आदि से तो होता ही होता बचाव है, लेकिन उसके साथ साथ वायरस से भी हमारा बचाव होता है। इसलिए यज्ञ को हम विशेष करके एक साधन बनाते हुए विशेष उसका प्रयोग करें। और जैसे मैं यज्ञ की अग्निहोत्र की महिमा बताते हुए बता रहा था, हमारे प्राचीन ग्रंथों में, शास्त्रों में जो महत्वपूर्ण और विशेष बातें बताई गई उसमें कहा, अग्निश्चैव सायं प्रजापत्यश्चेत्य ब्रवेत सूर्याय च प्रातः प्रजापतिये चेति। अग्निहोत्र में सायंकाल अग्नि और प्रजापति, अग्नि और प्रजापति और प्रातःकाल सूर्य और प्रजापति के लिए हमें विशेष आहुतियां देनी होती हैं। और अग्निहोत्र स्वाहाकार, अग्निहोत्र के मंत्र के अंत में क्या बोलते हैं? स्वाहा। और कहा इस प्रकार फिर यज्ञ जो हम करते हैं तो कब हम कर सकते, कहीं नहीं करते, तो कहा एतद्वै जरामर्य सत्रम यद अग्निहोत्रम जरयाह वा मुच्यते मृत्युर्वा। यह जो अग्निहोत्र है वह जरामर्य सत्र है। यह या तो अत्यंत जरावस्था अर्थात बुढ़ापा, अर्थात जब हम अपना स्वयं का कार्य भी नहीं कर सकते हैं, ऐसी अशक्तता आ जाए तब छोड़ने योग्य है, या वा मृत्युर्वा, या तो फिर मृत्यु हो जाए। इसके बिना जीवन भर यज्ञ अग्निहोत्र को छोड़ने के लिए मना किया। और इस प्रकार से हम करेंगे जरामर्य सत्र, यह जो अग्निहोत्र है उस जरामर्य सत्र अग्निहोत्र को यदि हम करते हैं तो उसका क्या लाभ होता है? तो कहा अग्निहोत्र अश्वमेघस्य आपती ही। इस अग्निहोत्र को करने से अश्वमेघ यज्ञ का जो फल होता है उस अश्वमेघ यज्ञ के फल को प्राप्त कर लेता है वह व्यक्ति। अब मुखम वा एतद यज्ञानाम यद अग्निहोत्रम, यह सारे के सारे यज्ञों का मुख है। यदि जो इस अग्निहोत्र को नहीं करता है तो अन्य यागों का भी करने का अधिकारी नहीं बचता है। और कहा सर्वास्मात् पाप मनो निर्मुच्यते स य एवं विद्वान अग्निहोत्रम जुहोति। जो विद्वान इस अग्निहोत्र को प्रतिदिन इस प्रकार विधि पूर्वक प्रजापति और सूर्य, अग्नि और प्रजापति को जो विशेष आहुतियां देता है और जरामर्य सत्र की तरह नियम पूर्वक यज्ञ करता है, तो सर्वस्मात् पाप मनो निर्मुच्यते स एवं विद्वान अग्निहोत्र मुच्यते। वह मनुष्य अग्निहोत्र करता है, वह सब पापों से, दोषों से, सभी प्रकार के अशुभों से मुक्त हो जाता है। ये हमारे शास्त्रों में, हमारे प्राचीन ग्रंथों में विशेष करके ये बातें बताई। ये छोटा सा यज्ञ है लेकिन उसके विशेष विशेष लाभ है। तो इसलिए हम अपने घर में प्रतिदिन इस यज्ञ को, इस हवन को, इस अग्निहोत्र को स्थान दें और प्रतिदिन करें। और इस यज्ञ को कर अपने तन की शुद्धि, मन की शुद्धि, पर्यावरण की शुद्धि, पर्यावरण का पोषण से लेकर के पुण्य का वर्धन से लेकर के अनेक प्रकार के जो लाभ है उन लाभों को हम सिद्ध करें। तो इस प्रकार यह यज्ञ हवन अग्निहोत्र को हम विशेष स्थान दें और यज्ञ को अपने जीवन में हम अपनाएं। कि यज्ञ की महिमा जो हमारे शास्त्रों में बताई है, उसमें एक यज्ञ की परिभाषा बताई और परिभाषा बताते हुए कहा, येन सदनुष्ठानेन संपूर्ण विश्वम कल्याणम भवेत्। आध्यात्मिक, आधिदैविक, आदि भौतिक ताप त्रयोन उन्मूलनम सुकरम स्यात् तद यज्ञ पदाभिधेयम का। अर्थात जिस सदनुष्ठान से संपूर्ण विश्व का कल्याण होता हो और आध्यात्मिक, आधिदैविक और आदि भौतिक तीनों प्रकार के ताप दुखों का उन्मूलन जिससे होता है, उसको कहते हैं यज्ञ, हवन, अग्निहोत्र। ऐसा यह यज्ञ, हवन, अग्निहोत्र होता है। तो इस अग्निहोत्र को अपने जीवन में हम स्थान दें। तो अगले क्रम में जो आपका प्रश्न है, जी बताइए। हमारे साथ गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से भ्राता जी जुड़े हैं और उनका प्रश्न है कि हम जो ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का यज्ञ अग्निहोत्र करने से पूर्व में जो उच्चारण करते हैं, तो क्या उसके जो हिंदी में अर्थ होता है उसका भी हम उच्चारण कर सकते हैं? हाँ, निश्चित रूप से आप उसका उच्चारण कर सकते हैं। यह जो वैदिक नित्य कर्म विधि नवीनतम संस्करण परिष्कृत है, उसमें भी हमने काव्य के रूप में भी जो यह मंत्र है उसके अर्थ भी, शब्दार्थ भी और उसको काव्य के रूप में भी हमने इसमें देने का प्रयास किया है, जिससे कि हम अर्थ भावना पूर्वक और धुन के साथ जब हम उसको गाते हैं तो एक भाव के साथ, श्रद्धा के साथ, अर्थ भावना के साथ जुड़ करके करते हैं, उसका हमें एक विशेष लाभ होता है। तो निश्चित रूप से हम ईश्वर स्तुति प्रार्थना या और भी जो मंत्र हैं उसका हम अर्थ भावना पूर्वक जप कर सकते हैं। भ्राता जी का प्रश्न है कि हम साप्ताहिक यज्ञ करते हैं लेकिन प्रतिदिन करना चाहते हैं, और दूसरा उनका कहना है कि हमारे जो बच्चे हैं उसका इंटरेस्ट नहीं है इतना यज्ञ में, तो कैसे उनकी रुचि बढ़ाए, कैसे उनको विशेष रूप से इस यज्ञ कर्म के लिए प्रवृत्त करें। देखिए, कोई भी कर्म जो भी हम करते हैं या कोई भी व्यक्ति करता है, कब करता है, कब कर्म में प्रवृत्त होता है, जब उसके अंदर उस कर्म को करने पर हमें विशेष लाभ दिखाई दे, हमारा हित दिखाई दे, सुख दिखाई दे, तो हम उस कर्म में विशेष रूप से प्रवृत्त होते हैं। जैसे आप स्वयं हैं, आप पहले यज्ञ नहीं करते थे, आपको कुछ लाभ का पता चला तो आप साप्ताहिक यज्ञ करने लग गए। अब आप साप्ताहिक यज्ञ करके उसकी महिमा को जान करके आपको और रुचि और, और आपको लग रहा है कि इसमें मेरा हित है, मेरा बहुत ज्यादा सुख बढ़ने वाला है, तो आप अब ये निर्णय पे आ गए कि मैं प्रतिदिन करूं।
और इतना ही नहीं, प्रतिदिन मैं तो करूं लेकिन मेरी संतानें भी प्रतिदिन इस यज्ञ को करें। ये जैसे आपके अंदर आप प्रवृत्ति को देखें, इसका कारण क्या है? अपना ज्ञान, अपना नॉलेज, जो उससे संबंधित ज्ञान नॉलेज है कि ये क्या-क्या लाभ दे सकता है, कैसे कैसे लाभ दे सकता है, इससे कैसे मेरा हित हो सकता है, पर्यावरण का हित हो सकता है, हमारे परिवार के जनों का, हमारे समाज का हित हो सकता है। ऐसे कई सारे आपने लाभों को सोचा, विचारा। यज्ञ से पर्यावरण का भी पोषण होता है, यज्ञ से स्वास्थ्य का संवर्धन होता है, यज्ञ से मानसिक शांति प्राप्त होती है, यज्ञ से पुण्यों की प्राप्ति होती है, यज्ञ से देवी शक्तियों का पूजन होता है, ईश्वर की आराधना होती है और भी बहुत कुछ। ये सारी चीजें जैसे आपने देखी तो आपकी प्रवृत्ति, तो इन्हीं चीजों को हम अपने बालकों को, अपने बच्चों को यज्ञ की जो महिमा है उसको सुनाए, उनको बताए, उसको समझाए। और धीरे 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 जब उनको ऐसे लाभ दिखने तो उसकी स्वयं प्रवृत्ति होने लगी। आज हमने देखा कई सारे ऐसे परिवार हैं जो अपने छोटे छोटे बच्चों को भी यज्ञ धीरे धीरे सिखाया और आज वो स्वयं घर में नहीं है तब भी उनके छोटे छोटे बच्चे भी यज्ञ कर लेते हैं और मंत्रोच्चारण पूरा पूरा विधि पूर्वक। हमारे साथ आदरणीय भाई सुरेश भाई जी जुड़े हुए हैं, उनके मैंने देखा छोटे छोटे बच्चे, और वो छोटे छोटे बच्चों सारे मंत्रों के उच्चारण भी आते हैं, सारे मंत्र उनको याद हैं और प्रतिदिन यज्ञ करते हैं सुबह और सायंकाल, और अच्छे से विधि पूर्वक कर लेते हैं। और वो स्वयं नहीं है तो केवल बच्चे तैयारी करके सब कुछ करके स्वयं बच्चे यज्ञ कर लेते हैं। तो ये संस्कार हम प्रतिदिन अब घर में यज्ञ करेंगे, वो देखेंगे, जानेंगे, जो हम करते हैं वही तो बच्चे देख करके, सुन करके, जान करके करते हैं। तो हम यह यज्ञ को स्वयं भी करें और उनको उनकी महिमा बताए तो धीरे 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 उनकी भी प्रवृत्ति होने लगती है।
ईसा से पूर्व अरब में एक ऐसी चिकित्सा पद्धति प्रचलित थी जो पूर्ण रूप से सुगंध एरोमा द्वारा उपचार करने पर आधारित थी। जापान और चीन में होम को धोम कहते हैं और नित्य मंदिरों में घृत के साथ सुगंधित द्रव्य जलाकर भयंकर रोग दूर किए जाते हैं।
यज्ञ भारतीय संस्कृति की मुकुट मणि है, प्रतीक है, मूल है। मानव जीवन के हर पहलू के साथ यज्ञ जुड़ा हुआ है, चाहे वह संस्कार हो, चाहे पूजा पाठ या फिर पर्व से लेकर हर शुभ अशुभ अवसरों में भी यज्ञ करने की सार्वभौमिक, वैज्ञानिक एवं पंथ निरपेक्ष पावनी परंपरा रही है।
आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं।
पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएँ एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा।